अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि Dell PowerEdge R410 में RAID 10 कैसे कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट इसमें लगी हुई थी सैस की 300 जीबी की ड्राइव लगी हुई थी। देखें ये वन है और ये इसका मतलब ये ज़ीरो है, टू है और ये थ्री है और एंड में इसके फोर है। तो ये चार ड्राइव बाय डिफ़ॉल्ट इसमें लगी हुई थी थ्री हंड्रेड जी बी की, लेकिन इनको हमने करना है रिप्लेस। तो मैं आपको दिखा देता हूँ ये वाली जो निकाल के कि ये इसमें लगी हुई थी डिफ़ॉल्ट ये वाली, ये देखें कि थ्री हंड्रेड जी बी है और सैस है ये वाली ड्राइव, ये भी थ्री हंड्रेड है और ये भी थ्री हंड्रेड है। इसको मैंने रिप्लेस कर दिया है वन टी बी ड्राइव के साथ। मतलब आप ऐसे ये भी सीख सकते हैं कि थ्री हंड्रेड जी बी वाली जो ड्राइव है उनको रिप्लेस करके आप वन टी बी वाली ड्राइव भी लगा सकते हैं इसमें डेल वाले में, डेल वाले server मशीन में। बाकी इसके स्पेक्स वगैरह देख लें, ये भी सैस ही है, सिक्स जी बी एस वगैरह है इसका जो इसके स्पेक्स लिखे होते हैं वो यही वाली है। अब हमने इसको लगा लिया है, लगाने के बाद अब हम इसकी पावर ऑन कर लेते हैं। पावर ऑन करते हैं तो ऐसे हमारे पास कुछ इसका डिस्प्ले आता है और सबसे पहले ऑप्शन आती है configuration, configuring memory please wait. तो जब ये आप फर्स्ट टाइम बूट करते हैं, इसको ऑन करते हैं तो ये थोड़ा सा टाइम लेती है ये वाली ऑप्शन। इसको आपने सब्र तहम्मुल से आपने बर्दाश्त करना है और वेट करना है, क्योंकि इसमें कोई आप कोई की वगैरह तो कोई प्रेस कर नहीं सकते। तो सिवाय आपको वेट करने के और कुछ भी ऑप्शन नहीं है आपके पास। तो देखें कि अभी हमारा ये सिस्टम आगे चल गया है। अब मज़ीद और ऑप्शंस आएंगी। ये डेल का लोगो आ जाता है और इसके टॉप राइट कॉर्नर पर आप देखेंगे मज़ीद ऑप्शंस आ जाती हैं, इनको आपने फॉलो करना है। यहाँ हम प्रेस करेंगे एफ टेन सिस्टम सर्विसेज के लिए और उसके बाद ये वाली जो ऑप्शंस आती हैं इनको हमने रीड करना है, समझना है। कंट्रोल एस की ऑप्शन आती है, इसको हमने कुछ नहीं करना। उसके बाद और इंस्ट्रक्शंस आती हैं और इंफॉर्मेशन आएगी, उनको आपने हमने जस्ट रीड करना है बस। बाकी इसमें थोड़ी देर बाद इसमें ऑप्शन आएगी ये वाली के कंट्रोल सी हमने प्रेस करना है। कंट्रोल सी हम बनाएंगे PERC के लिए, यानी कि जब हम इसको RAID कॉन्फ़िगर करते हैं उसके लिए हमें इस सिस्टम में Dell PowerEdge में ये हमें कंट्रोल सी प्रेस करना पड़ेगा। उसके बाद ये देखेंगे ऑप्शन आ जाती है प्लीज़ वेट, और ये वाली जो कमांड है इनको हमने फॉलो करना है, इनकी वजह से हम इसको यूज़ करेंगे। तो अभी इसमें मैंने इंटर दबा दिया है। इंटर दबाने के बाद RAID प्रॉपर्टीज़ की ऑप्शन आ जाती है, इसके ऊपर आपने क्लिक कर लेना है, मतलब इंटर दबा लेना है आपने। इंटर दबाएंगे तो नीचे ड्राइव यहाँ सारी शो हो जाती है कि कौन सी ड्राइव है और कौन सी ड्राइव नहीं आई, और आप उनको देख सकते हैं कि यस नो वगैरह कर सकते हैं।
बाकी ऊपर आप देखेंगे कि टाइप जो है वो RAID ज़ीरो ही कॉन्फ़िगर हुई है और इन ड्राइव को हम आप स्पेयर भी कर सकते हैं, मतलब किसी को आप माइनस भी कर सकते हैं, किसी को कम भी कर सकते हैं। टाइप RAID ज़ीरो इस वक्त कॉन्फ़िगरेशन हुई हुई है। मैनेज वॉल्यूम पर आप दोबारा चले जाएंगे टैब प्रेस करते हुए और डिलीट वॉल्यूम की ऑप्शन को हमने यूज़ करना है। इसके ऊपर डिलीट वॉल्यूम के ऊपर हम इंटर दबा देंगे और अब delete volume and exit to adapter properties वाली ऑप्शन को हमने लेना है। इसके लिए वाई प्रेस कर देंगे हम। वाई प्रेस कर देंगे तो डिलीटिंग RAID वॉल्यूम की ऑप्शन आ गई है। उसके बाद ये दोबारा हम RAID प्रॉपर्टीज़ वाली ऑप्शन पर आ जाते हैं। तो यहाँ हमारे पास अब ऑप्शन मिलती है कि आप RAID वन भी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, RAID 10 भी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं और RAID ज़ीरो भी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। ये अब आप पर डिपेंड करता है कि कौन सी RAID आपने बनानी है, कौन सी RAID आप समझते हैं कि सबसे मेरे लिए जो सूटेबल है, उसकी डेफिनेशन डिस्क्रिप्शन आगे लिखी हुई है, जो जिसको मर्ज़ी आप बनाना चाहें वो आप बना सकते हैं। मैं यहाँ RAID 10 फिगर कर, कर रहा हूँ तो मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया। अब हमने स्पेस बार का इस्तेमाल करना है। RAID डिस्क पर आकर अभी नो है, स्पेस बार दबाएंगे तो येस हो जाएगा, दोबारा दबाएंगे तो नो हो जाएगा। तो वन बाई वन को हमने इनेबल कर लेना है। इनके RAID डिस्क के लिए हम इसको अलाउ कर देते हैं और वॉल्यूम टाइप RAID 10 ही ऊपर आ रहा है, शो हो रहा है। अब ये कमांड्स को फॉलो कर लिया। अब हमने सी प्रेस कर देना है, मतलब कीबोर्ड से सी प्रेस कर देंगे तो क्रिएट वॉल्यूम हो जाएगा। अब आपके पास ये ऑप्शन आ रही है, इनको वन बाई वन मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि आप पढ़ लें। बाकी लाइट में तो ये हाईलाइट हो गई है। उसके बाद सेव चेंजेस एंड एग्जिट के ऊपर हमने क्लिक कर दिया है, मतलब इंटर दबा दिया है और क्रिएटिंग RAID वॉल्यूम की ऑप्शन आ गई है। तो आप इसके ऊपर दोबारा इसके ऊपर इंटर दबा देंगे तो प्रॉपर्टीज़ में जाके देखेंगे तो हमारे पास ये जितनी भी ड्राइव थी वो सारी की सारी RAID 10 में कॉन्फ़िगर हो चुकी है। ये देखिए टाइप जो है वो RAID 10 हो गई है और RAID डिस्क के नीचे भी ऑप्शन आ रही है कि ये कॉन्फ़िगर हो गई है। तो इस तरह से आप RAID जो है वो इतनी आसानी से कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। उसके बाद एग्जिट करना है। एग्जिट के लिए सबसे लास्ट वाली ऑप्शन आपने यूज़ करनी है, exit the configuration utility and reboot. यही वाली ऑप्शन है। फर्स्ट वाली कैंसिल की मिलती है और दूसरी सबसे लास्ट वाली ऑप्शन है वो वाली मिलती है। अब देखें कि मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये सामने लिखा हुआ आ गया कि वर्चुअल डिस्क जो है वो बन गई है और RAID भी बन गई है और ये अठारह सौ बासठ जी बी हमें मिली है। तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी के साथ RAID कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है चैनल को लाजमी subscribe कर लें और घंटी के बटन को दबा दें ताकि इस तरह की मज़ीद वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहें। अगर आप इसमें विंडो इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं उसकी भी वीडियो, उसके लिए नेक्स्ट वीडियो आपकी आएगी, क्योंकि उसमें हम विंडो server 2012 R2 इसमें इंस्टॉल करेंगे, तो वो भी देखना चाहते हैं तो वो वीडियो भी आपको मिल जाएगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।